Education यूट्यूब चैनल पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, जो NTA का result जारी हुआ था, उस result में जिस स्टूडेंट के 530 मार्क्स आने थे, उस स्टूडेंट के 540 मार्क्स कर दिए गए हैं Grace marks देके। NTA की result में ये बहुत बड़ी गड़बड़ी है। मैं आपको इस वीडियो में पूरा समझाऊँगा। अगर आप संतुष्ट होते हैं तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है, ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स में इसको शेयर करना है ताकि हर स्टूडेंट को इसके बारे में पता लगे कि NTA ने result में कितनी बड़ी गड़बड़ी की है। अब हम ये जानते हैं, इस बात को एक आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ कि कभी भी 67 कैंडिडेट six, sorry, 720 out of 720 नहीं ला सकते। ऐसा कभी नहीं है कि जो 2023 में 25,000 रैंक आई थी 610 मार्क्स पे, यानी कि 655 मार्क्स पर 6000 रैंक आई थी, आज 655 मार्क्स पर 25,000 रैंक आ रही है। 20-20 हजार रैंक इंक्रीज होने का कोई मतलब नहीं होता। पेपर इतना आसान नहीं था कि एक साथ ही 20,000 रैंक इंक्रीज हो जाए, लेकिन ये Grace marks से इंक्रीज हो गया है। जो NTA ने नॉर्मलाइजेशन किया है उससे ये इंक्रीज हुआ है। मैं आपसे हाथ जोड़ के यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस वीडियो को पूरा देखें आप, क्योंकि इसमें सारे जितने 24 लाख कैंडिडेट हैं उन सबका फायदा होने वाला है। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, आपको अच्छा लगता है तो इसको शेयर करना, अगर नहीं अच्छा लगता है तो कमेंट्स में मेरे को ये लिखना कि इस आपके वीडियो में ये कमी है, ऐसा नहीं हो सकता है। अब ये मार्क्स इतने अचानक क्यों बढ़े हैं, क्यों 720 के जो कैंडिडेट्स हैं वो 67 कैंडिडेट है, ऐसा क्यों हुआ है, एकदम से 20,000 रैंक क्यों आ, हुई है? इसके लिए आप NTA का ये, ये ट्वीट देख लीजिए और उसके बाद में मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर भी बताऊँगा कि किस प्रकार से 520 स्टूडेंट लेने वाला, 520 मार्क्स लेने वाला स्टूडेंट 630 मार्क्स ले रहा है इस result में और उसकी वजह से रैंक हाइक हो गई है। तो सबसे पहले आप ये पोस्ट देखिए, इसमें ये कहा गया है कि टाइम लॉस के कारण, टाइम लॉस के कारण जितने भी हमारे पास में शिकायत आई है, NTA ये बोल रहा है कि टाइम लॉस के कारण हमारे पास जितने भी शिकायतें आ रही हैं उनको हमने कंसीडर किया है। टाइम लॉस का मतलब यह है यहाँ पर कि NTA के जो इनविजिलेटर थे उन्होंने किसी कैंडिडेट का 20 मिनट बाद में पेपर दिया गया है, किसी कैंडिडेट को, किसी कैंडिडेट को 30 मिनट बाद दिया, किसी किसी कैंडिडेट का एक घंटे भी इसमें वेस्ट किया गया है। तो ये टाइम वेस्ट का, लॉस ऑफ टाइम का यहाँ NTA ये बता रहा है कि जिस स्टूडेंट का टाइम लॉस हुआ है उस कैंडिडेट की जितनी भी शिकायतें थी वो हमने मान ली हैं। पहली लाइन में ये कह रहा है। इसके बाद बोल रहा है कि कोर्ट के, मान्य कोर्ट के जजमेंट 13 जून 2018, जिसका case number, file number, diary number कुछ नहीं दे रहा है, वो मैं आपको आगे दिखाऊँगा अभी, उसका हवाला देते हुए ये बोल रहा है कि जिन कैंडिडेट्स ने टाइम लॉस की समस्या को फेस किया है, इस ऑर्डर के तहत उनको नॉर्मलाइजेशन फॉर्मूला के अंदर टाइम लॉस का जो हुआ है उनका, उसमें राहत के लिए Grace marks दिए गए हैं और इसमें ये दो कैंडिडेट का हवाला दिया है। ये दो कैंडिडेट का तो तब हवाला दिया है जब लोगों ने नेट पर इसके बारे में NTA को लिखा था कि 718 19 कैसे आ सकते हैं, तब इन दो कैंडिडेट का। अब ऐसे बहुत से हजारों कैंडिडेट्स हैं जिनको ये Grace marks दिया गया है। ये शिकायतें थी कैंडिडेट्स की, जिन जिन कैंडिडेट्स की शिकायतें थी उनको दिया गया है या सबको दिया, कैसे दिया गया है, किन किन कैंडिडेट्स को दिया गया है, ये NTA ने अभी डिस्क्लोज नहीं किया है। NTA को ये बताना चाहिए कि इन इन कैंडिडेट्स को दिया है। पहले तो ये जो जजमेंट है उसकी बात कर लेते हैं। मैं आपको ये जजमेंट दिखाता हूं, किसका जजमेंट है जिसके बेस पर NTA ने ये नॉर्मलाइजेशन सिस्टम किया है। तो आइए पहले उस जजमेंट के बारे में देख लेते हैं हम। ये है जजमेंट 13 जून 2018 का क्लेट की एग्जाम का है। ये क्लेट की एग्जाम का है जो ऑनलाइन एग्जाम होती है, 200 मार्क्स की एग्जाम होती है, जिससे NTA की नीट की एग्जाम का कोई संबंध नहीं है। एग्जाम का टाइमिंग मैनेजमेंट सभी एग्जाम्स का अलग-अलग होता है। मैं आपको नॉर्मलाइजेशन का सिस्टम भी बताऊंगा कि नीट में ये क्यों गलत किया गया है। इसमें जो कोर्ट ने ऑर्डर दिया है वो क्लेट की एग्जाम के लिए दिया है, न कि नीट की एग्जाम के लिए। इसको आप नीट की एग्जाम में इंप्लीमेंट नहीं कर सकते, क्योंकि नीट की एग्जाम का जो टाइमिंग मैनेजमेंट है, जो स्टूडेंट का पेपर सॉल्व करने का मैनेजमेंट है, वो अलग है। क्लेट की एग्जाम का जो टाइमिंग मैनेजमेंट है वो अलग है। ये आप ऑर्डर देख सकते हैं, यहाँ पर इसमें ऑर्डर नंबर है, आप गूगल पर एक बार सर्च कर लें ये ऑर्डर नंबर। यहाँ पर ऑर्डर नंबर भी दिए गए हैं और इसमें जो दिए गए हैं 551 ऑर्डर है, ये 2018 का है और इसका जो जजमेंट है वो 13 जून 2018 का है। यही मेरे को एक मिला है केस जिसमें स्टूडेंट को टाइमिंग के लिए इसमें एग्जाम्पल भी बताया गया है कि लॉस ऑफ टाइम के लिए स्टूडेंट को Grace marks किस हिसाब से दिए गए हैं। लेकिन नीट की एग्जाम से ये बिल्कुल मेल नहीं खाता है, क्योंकि नीट की एग्जाम का सिस्टम अलग है। इसलिए NTA ने ये केस नंबर कोट नहीं किया है, ओनली डेट ही कोट की है। अगर केस नंबर कोट करता तो ये तो क्लेट का एग्जाम है और NTA के एग्जाम में आप क्लेट के अकॉर्डिंग Grace marks दे रहे हैं, जिसमें टाइमिंग मैनेजमेंट अलग है, नीट का क्वेश्चन पेपर का जो पैटर्न है वो अलग है, उसके बाद में मार्क्स अलग है, टाइमिंग अलग है, सब कुछ अलग है। आप इसको कैसे कर सकते हैं, इसके अकॉर्डिंग आप नॉर्मलाइजेशन कैसे कर सकते हैं। एक शिफ्ट में ये ऑनलाइन एग्जाम है क्लेट की, इसलिए ऑनलाइन एग्जाम में अगर ज्यादा कैंडिडेट होते हैं, एक से ज्यादा शिफ्टें होती हैं, तो उसमें नॉर्मलाइजेशन सिस्टम अडॉप्ट किया जाता है, जैसे जेईई मेन में होता है। लेकिन ये तो सिंगल शिफ्ट एग्जाम है, ऑफलाइन एग्जाम है। ये आप ऑफलाइन एग्जाम में नॉर्मलाइजेशन सिस्टम कैसे अडॉप्ट कर सकते हैं, वो भी लॉस ऑफ टाइमिंग के अकॉर्डिंग।
लॉस ऑफ टाइमिंग के अकॉर्डिंग आप कैसे स्टूडेंट को मार्क्स दे सकते हैं? अगर स्टूडेंट का टाइम लॉस हुआ तो उसको एक्स्ट्रा टाइम देना चाहिए था, या उन स्टूडेंट्स की जिन स्टूडेंट को आपने रेक्टिफाई करके Grace marks दिए हैं उन स्टूडेंट की री एग्जाम आपको कंडक्ट करवानी चाहिए थी। ये यहाँ पर सबसे बड़ी गलती है। तो ये यहाँ दिखाया गया है ये पूरा का पूरा, लेकिन मैं आपको एक सिंपल लैंग्वेज में समझाऊँगा कि NTA ने Grace marks कैसे दिए हैं और वो इतने Grace marks होने भी नहीं चाहिए। इन्हीं Grace marks की बजाय इनके कारण ही इस बार जो रैंक गई है 20,000 एक्स्ट्रा रैंक जाना, 6000 से 26,000 रैंक चले जाना, ये इसी Grace marks का रीजन है। पेपर सेम होने की बजाय पेपर इजी होने, हार्ड नहीं, मतलब इजी भी नहीं तो हार्ड भी नहीं, सेम ही था 23 की तरह, उसके होते हुए भी इतनी ज्यादा कैंडिडेट यानी कि 69, 67 कैंडिडेट 720 मार्क्स ला रहे हैं। इसका रीजन ये है, इसका रीजन ये है जो मैंने आपको बता दिया है। 13 जुलाई 2018 की डेट उन्होंने दे दी है, ऑर्डर नंबर मेंशन नहीं किया है क्योंकि वो Exam अलग था, नीट का Exam अलग है, कहीं से उठा के ये जजमेंट ले आए और इस जजमेंट के तहत स्टूडेंट को अपने इज्जत बचाने के लिए जो कमियाँ थी उनकी कि ये उनको लेट पेपर कैसे दिया गया, उन स्टूडेंट की कोई गलती नहीं थी जिनका टाइम लॉस किया गया, जिनको लेट पेपर दिया गया, जिनको डिस्टर्ब किया गया, उनकी कोई गलती नहीं थी, लेकिन NTA ने अपनी गलती छुपाने के कारण ये जजमेंट उठा करके इसके अकॉर्डिंग स्टूडेंट को Grace marks दे देंगे ताकि वो स्टूडेंट हल्ला नहीं करेंगे। लेकिन उन स्टूडेंट का नुकसान हो गया जो एक्चुअल रैंक ला रहे थे, कट ऑफ जाने थी 620 चली गई 655 इस रीजन के कारण। लेकिन सबके साथ में न्याय होना चाहिए, सभी स्टूडेंट को इक्वल मार्क्स मिलना चाहिए। मैं कहता हूँ उन स्टूडेंट के साथ भी जस्टिस होना चाहिए जिन स्टूडेंट का टाइम लॉस हुआ है, उनके साथ भी न्याय होना चाहिए। इन स्टूडेंट के साथ में तो न्याय होना ही चाहिए जिनकी मेरिट एकदम से हाई चलेगी। अब हम देखते हैं कि इनका जो नॉर्मलाइजेशन हुआ था, इस नॉर्मलाइजेशन में क्या कमियाँ थी, ये तो हमने देख लिया है, जजमेंट का हमने देख लिया है कि इस जजमेंट के तहत NTA ने ये तैयार किया है result जो बिल्कुल गलत है। 13/6/2018 का जजमेंट कोट कर दिया है, नए यहाँ पर केस नंबर लिखे हैं, वो Exam अलग है, ये Exam अलग है, ये दो स्टूडेंट का यहाँ हवाला दिया गया है और कितने सारे स्टूडेंट का टाइम लॉस इन्होंने कैसे काउंट किया है, जिन स्टूडेंट ने कंप्लेन की है उनका ही टाइम इन्होंने टाइम लॉस का कंसीडर किया है या फिर सभी को अपनी मर्जी से टाइम लॉस का दे दिया गया है, ये तो मैं नहीं कह सकता, ये तो NTA के पास ही डाटा है। लेकिन स्टूडेंट को लॉस हुआ है उनको जिनको अच्छे, जिनके अच्छे मार्क्स आ रहे थे। अब हम आगे देखते हैं कि ये नॉर्मलाइजेशन से स्टूडेंट को लॉस कैसे हुआ है, ये थ्योरी आप समझ लीजिए। यहाँ पर जो मैंने आपको ऑर्डर दिखाया है क्लैट का, उसके अंदर क्लैट की ऑनलाइन Exam में दो आवर्स का जो पेपर था उसके अकॉर्डिंग समझाया गया है। मैं उसके अकॉर्डिंग नहीं जा रहा है, उसके अकॉर्डिंग आप समझ भी नहीं पाओगे। मैं आपको यहाँ पर सिंपल लैंग्वेज में समझा रहा हूँ, एक टच कर रहा हूँ मात्र कि ऐसा हुआ है। मान लो किसी स्टूडेंट को, अब हम इस बात को तो सब जानते हैं कि 200 मिनट का आ, समय मिलता है 200 क्वेश्चन करने के लिए। 200 क्वेश्चन है और स्टूडेंट को दी जाती है 200 मिनट्स, यानी 3 आवर्स 20 मिनट्स का पेपर होता है, 200 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं। अब यहाँ एक सीधी सी बात ये आप जान लो कि 200 में सिर्फ 180 क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करने हैं आपको। अब 180 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं तो आपको 180 मिनट्स ही चाहिए, 20 मिनट्स फालतू इसलिए दिए गए थे कि इसमें पांच जो ऑप्शनल क्वेश्चन है हर एक पेपर में 20 क्वेश्चन जो ऑप्शनल है उसको रीड करने के लिए यहाँ 20 मिनट्स दिए गए थे, ये मान लेते हैं हम। अब 180 मिनट का जो टाइम है, इस 180 मिनट के टाइम में आपको 180 क्वेश्चन के आंसर देने हैं। ये क्लियर हो गया, क्योंकि जो पेपर होता है 200 मिनट्स का होता है और यहां हम मान के चल रहे हैं कि तीन आवर्स में आपको 180 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने, इनका रिप्लाई देना है। जो 20 क्वेश्चन है उनको तो छोड़ देना है और 20 मिनट्स को भी हम यहां छोड़ दे रहे हैं उनको रीड करने के लिए। तो एक मिनट के लिए एक क्वेश्चन हो गया। NTA ये मान रहा है कि स्टूडेंट एक मिनट में एक क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेता है। 180 क्वेश्चन जो अटेम्प्ट करने हैं उसको, उसमें 180 मिनट्स में 180 यानी एक मिनट में एक क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेता है वो। अब यहां एग्जांपल समझिए, मान लो एक स्टूडेंट को 180 मिनट्स से नहीं मिले, उसका वन आवर्स है वो किसी कारण लॉस हो गया, इन्विजिलेटर ने पेपर लेट दिया या कुछ भी हुआ है, उसको सिर्फ 120 मिनट्स ही मिले हैं। हम यहाँ एक स्टूडेंट का एग्जांपल ले रहे हैं कि एक स्टूडेंट को 120 मिनट्स ही मिले उसको, जबकि उसको मिलने चाहिए थे 180 क्वेश्चन करने के लिए 180 मिनट्स, लेकिन उसको 120 मिनट्स ही मिले, उसके 60 मिनट्स लॉस हो गए। यहाँ पर उसके कितने लॉस हुए मिनट्स, 60 मिनट्स लॉस हो गए। अब जो उसको 120 ये मिनट्स मिले हैं, दो घंटे का उसको समय मिला है, इस दो घंटे के समय में मान लो वो स्टूडेंट 420 का स्कोर कर रहा है, वो स्टूडेंट 420 का स्कोर कर रहा है इन दो घंटे में। अब इस नॉर्मलाइजेशन के अकॉर्डिंग, इस रूल के अकॉर्डिंग NTA यह मान रहा है कि अगर इस स्टूडेंट को 60 मिनट्स और मिलते, इस स्टूडेंट को 60 मिनट्स और मिलते तो ये स्टूडेंट 210 मार्क्स और गेन कर लेता, 210 मार्क्स के क्वेश्चन और सही कर लेता। तो इस हिसाब से NTA ने इसको 210 Grace marks दे दिया, क्योंकि इसका वन आवर्स NTA ने खराब कर दिया, उसके कारण टाइम लॉस हो गया। मैं एग्जांपल के तौर पर बता रहा हूं, ये पूरा का पूरा जो सिस्टम है।
सिस्टम इसी प्रकार से हुआ है। इसमें यही है कि उसने इतने टाइम में इतने क्वेश्चन सही किए होंगे, इतने टाइम में इतने रॉन्ग कर दिए होंगे, ये पूरा का पूरा फार्मूला उसमें दिया गया है जो मैंने रूल बताया है। लेकिन वो फॉर्मूला नीट में लागू नहीं होता है। वो इसलिए नहीं होता है कि यहाँ तो आपने इस स्टूडेंट को 630 मार्क्स दे दिए, यहाँ तो 630 मार्क्स दे दिए, मिल गए, लेकिन एक्चुअल कंडीशन क्या होती जब वो पेपर अटेम्प्ट करता। देखो 120 मिनट्स में स्टूडेंट पेपर कर लेता है, किस किस का, केमिस्ट्री सोल्व कर लेता है, वो बायोलॉजी सोल्व कर लेता है, और इस 120 में फिजिक्स भी आधी सोल्व कर लेता है। तो जिस कैंडिडेट के यहाँ 420 मार्क्स आ रहे हैं ये टू आवर्स में, तो मैं यहाँ मान रहा हूँ कि इसके 100 मार्क्स और आ सकते हैं अगर ये आगे इसको एक घंटा और मिल जाता तो, क्योंकि आगे तो ये फिजिक्स ही सोल्व करता। ये डिफरेंस है क्लैट की एग्जाम में और नीट की एग्जाम में। आप क्लैट की एग्जाम को यहाँ नीट से कैसे कंपेयर कर सकते हैं? उस एग्जाम को दूसरी एग्जाम को नीट की एग्जाम में ऐसा कहीं हुआ होता तो हम मान लेते, लेकिन नीट की एग्जाम तो सिंगल शिफ्ट एग्जाम है, ऑफलाइन एग्जाम है, उसके अंदर नॉर्मलाइजेशन सिस्टम को आप कैसे अडॉप्ट करोगे? इन बच्चों को आप एक्स्ट्रा टाइम दे देते, इनकी री एग्जाम कंडक्ट करवा देते और आपके पास में दूसरे रास्ते थे। अब मैं आपको बताता हूं कि ये जो 210 NTA ने इन बच्चों को दिए हैं कि ये 210 का और स्कोर कर लेता, उसको एक घंटा और मिल जाता। तो जब ये 210 स्कोर कैसे करता, क्योंकि फिजिक्स और केमिस्ट्री ऑलरेडी उसने सोल्व कर ली है, उसके पास बची है, सॉरी फिजिक्स बची है उसके पास, फिजिक्स 180 की फिजिक्स है, फिजिक्स उसने छोड़ी है पूरी, वो फिजिक्स 180 की करेगा तो भी आप उसको 210 मार्क्स दे रहे हैं ग्रेस में। ये कहाँ का न्याय है? स्टूडेंट इक्वल सब्जेक्ट करता नहीं है सॉल्व, सबसे पहले बायोलॉजी करता है, उसके बाद में वो केमिस्ट्री सोल्व करता है, और फर्स्ट का जो उसको टाइम मिलता है उस टाइम में वो अच्छा मार्क्स गेन कर लेता है, और जो लास्ट में उसको टाइम मिलता है उसमें बहुत कम मार्क्स गेन कर पाता है। लेकिन NTA ने उस एग्जाम के जो बिल्कुल टाइमिंग है उसको इक्वल मान लिया है कि ये सारा का सारा जो है वो इक्वल ही, इतने टाइम मिलता उसको तो ये इतना और कर लेता। तो जिस कैंडिडेट्स के 500 मार्क्स आने थे, जिस कैंडिडेट्स के 500 मार्क्स आने थे, 500 मैं इसलिए मान रहा हूं कि 420 के अंदर जब उसने स्कोर किया है 420 दो घंटे में, तो वो एक घंटे में 100 का स्कोर और कर लेगा, क्योंकि आगे तो फिजिक्स आने वाले हैं, हार्ड सब्जेक्ट्स आने वाले हैं, तो वो 100 का कर लेता तो 520 कर लेता, या और मान लेते हैं 530 कर लेता, 540 कर लेता, लेकिन उसको तो मिल गए ना 630, उसको तो आपने ग्रेस दे दिया ये मान के कि आगे भी इजी है पूरा का पूरा, जितना 420 किया है उसने वो आगे भी इतना ही स्कोर करेगा, लेकिन आगे कहाँ करेगा, आगे तो फिजिक्स है उसकी, काफी सारे स्टूडेंट तो पहले ही पेपर करके बैठ जाते हैं। तो ये बिल्कुल ही गलत है जो नॉर्मलाइजेशन का सिस्टम अडोप्ट किया है NTA ने। हालांकि उसने अभी बताया नहीं है, जो ऑर्डर का जजमेंट की कॉपी है उसके अकॉर्डिंग हम मान रहे हैं कि इस, ये किया है जो उसने लिखा है कि इस ऑर्डर के अकॉर्डिंग किया है, तो वो ऑर्डर क्लैट का है और इस क्लैट के और नीट के एग्जाम में बहुत डिफरेंस है। इस कारण से जो नीट की रैंक गई है वो 20,000 रैंक इंक्रीज हो गई है सिलेक्शन रेंज में।
जिसका 620 पे सिलेक्शन होना था वो 655 के सभी बच्चों को भी कॉलेज नहीं मिलेगा ऐसा लग रहा है। 640, 650, 654, 653 इन बच्चों की क्या गलती है? ये तो सरासर अन्याय है। इसके बारे में इसका सॉल्यूशन निकलना चाहिए। अब मेरी बात आगे और सुन लो। अगर ये इस बात से आप संतुष्ट हैं मेरी बात से, मैं जहाँ तक सोच रहा हूँ कि NTA ने नॉर्मलाइजेशन का यही सिस्टम अडोप्ट किया है, इन्होंने जो ऑर्डर कोट किया है इसके अकॉर्डिंग जो ऑर्डर इन्होंने बताया है तो उस ऑर्डर में तो इसी प्रकार का नॉर्मलाइजेशन है। उस ऑर्डर में मैंने पूरी अच्छी तरह से देख लिया है, उसमें एग्जाम्पल भी दिया है, लेकिन मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में थोड़ी सी देर में मैंने समझा दिया, पूरा उसमें आप समझ नहीं पाओगे, ये मैंने आपको सिंपल सी समझाया है। अब आप आगे की बात करते हैं हम, क्योंकि ये जो किया है, ये NTA ने किया है, ये बच्चों के साथ में इसमें बहुत ज्यादा अनजस्टिस हुआ है, क्योंकि इसमें क्या है कि जो स्टूडेंट का नॉर्मलाइजेशन हुआ है वो गलत है। इसमें स्टूडेंट को जिनको एक्चुअल कॉलेज मिलना चाहिए था वो तो छूट रहे हैं, और जिनको Grace marks मिलके उनके काफी मार्क्स बढ़ रहे हैं, तो ये स्टूडेंट के साथ में इस प्रकार का तो अन्याय है। दूसरा, NTA ये बताएँ कि उन्होंने ये जो नॉर्मलाइजेशन का किया है कितने बच्चों के साथ में किया है और किस हिसाब से किया है, इसको जस्टिफाई करें। मैं भी इसका एक आरटीआई फाइल कर रहा हूं, नेक्स्ट वीडियो में आरटीआई के बारे में लेके आ रहा हूं, क्योंकि 2005 एक्ट के अकॉर्डिंग, आरटीआई 2005 के अकॉर्डिंग आप ये जानकारी ले सकते हैं किसी भी संस्था से कि उसने कैसे Result तैयार किया है, तो आरटीआई कैसे फाइल करनी है नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा। अब हम यहां पर बात कर लेते हैं आगे कि आगे स्टूडेंट्स को इसमें क्या करना चाहिए, तो वो मैंने बता दिया है क्या करना चाहिए। अब देखो, बड़ी-बड़ी जो ऑफलाइन कोचिंग है वो चुप है यहाँ पर। हालांकि मैं उन कुछ ऑनलाइन कोचिंग का यहाँ धन्यवाद करूंगा जो बहुत मेहनत कर रहे हैं इस विषय पर, इस विषय पर बहुत मेहनत कर रहे हैं, ये इसके बारे में आवाज उठा रहे हैं। बहुत सी ऑनलाइन कोचिंगें हैं, लेकिन ऑफलाइन कोचिंग इसमें एक भी शामिल नहीं है। इन ऑफलाइन कोचिंग को यहां शामिल होना चाहिए। अब ये ऑफलाइन कोचिंग शामिल क्यों नहीं है? भाई ऑफलाइन कोचिंग अगर शामिल हो जाता है, Result दोबारा तैयार होता है, तो इनका नुकसान है। इनका नुकसान क्यों है? इनका नुकसान इसलिए है कि इनका नुकसान इसलिए है कि 650 वाले, 640 वाले, 630 वाले, 620 वाले स्टूडेंट इनकी कोचिंग में दोबारा तैयारी के लिए admission ले चुके हैं और ये बैच चला चुके हैं। अगर Result दोबारा तैयार होता है, नॉर्मलाइजेशन का सिस्टम बदली होता है, तो 620 वाले कैंडिडेट को seat मिल जाएगी, तो इनका लॉस हो जाएगा। 620 वाले कैंडिडेट को seat मिल जाएगी, तो जो अभी 620 से 655 तक इनके पास में admission लिया है, 650 तक तो ले ही लिया है इन्होंने, बैच चला दिया है, तो उन स्टूडेंट्स का इनको लॉस हो जाएगा। ये सोच रहे हैं कि ये स्टूडेंट तो क्रीम है, आगे वाले Result में तो हमारा 720 लाएंगे ये, और वास्तव में है भी क्रीम ये बच्चे, अगले Exam के लिए क्रीम मान रहे हैं हम तो। लेकिन इस प्रकार का जब ऐसा होगा, ऐसी धांधली होगी, तो ये कैसे क्रीम मानोगे आप इनको? क्या करेंगे ये बच्चे, कितना लाएंगे?
तो ऑनलाइन कोचिंग वाले बहुत से ऐसे टीचर हैं जो आवाज़ उठा रहे हैं, मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ। हालाँकि उनमें ऑफलाइन कोचिंग वाले भी काफ़ी ऐसे टीचर हैं, जैसे सुनील सर हैं, आवाज़ उठा रहे हैं और भी एक दो टीचर हैं ऑफलाइन के, वो आवाज़ उठा रहे हैं, लेकिन जो बड़े बड़े कोचिंग्स वाले हैं वो चुप है। चुपी का मैंने रीजन आपको बता दिया है। मैं उनसे हाथ जोड़ के विनती करता हूँ, मैं न government से विनती कर रहा हूँ, न प्रधानमंत्री से विनती कर रहा हूँ, मैं सिर्फ़ उन कोचिंग वालों से विनती कर रहा हूँ कि जिनके पीछे अपना घर चल रहा है, जिन बच्चों के पीछे अपना खाना चल रहा है, सब कुछ उन बच्चों के पीछे चल रहा है, उनको हम न्याय तो दिलाएँ। ये कहाँ का न्याय है? 650 नंबर लाने वाला स्टूडेंट को कॉलेज नहीं मिल रही, ये कहाँ का न्याय है? ये बच्चे आपके हैं, इनसे आपका घर चलता है, ये दूसरे बच्चे नहीं है। इनके लिए आपको सोचना पड़ेगा, इनके लिए कुछ करना पड़ेगा। NTA से ये पूछना पड़ेगा कि भाई ये आप नॉर्मलाइजेशन का सिस्टम यूज़ कर रहे हैं, ये दूसरी एग्ज़ाम का क्यों ले रहे हैं आप एग्जाम्पल? उन बच्चों को एक्स्ट्रा टाइम देते जिनका लॉस हुआ है, उनकी क्या गलती है बेचारों की, टाइम लॉस हुआ है या गलती आपने की है, उसकी सजा भुगते हैं स्टूडेंट। ये आप NTA से कम से कम पूछो, ये आपका दायित्व बनता है। आप इंसानियत के तौर पर पहुँच लो, पूछ लो, पैसे ही सब कुछ नहीं होते हैं। कुछ मेरे यूट्यूबर्स भाई हैं जो मेरे यूट्यूबर्स काउंसलर हैं, जैसे ओम भारती जी हैं और भी बहुत काउंसलर हैं, वो लगातार आवाज उठा रहे हैं इसके बारे में। मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया करता हूं कि स्टूडेंट के बारे में यार कोई तो सोच रहा है, कोई तो सोच रहा है इनके बारे में कि इनके साथ में न्याय होना चाहिए, जिनकी कोई गलती नहीं है, जिनकी कोई गलती नहीं है। अब बताओ जिनका 640 मार्क्स आ रहा है, 630 मार्क्स आ रहा है, 620 मार्क्स आ रहा है, यार ये क्रीम बच्चे हैं, ये कहाँ जाएँगे आगे? आपका क्या विश्वास करेंगे कि एग्ज़ाम NTA हमारा बिल्कुल फेयरली कंडक्ट करवाएगा, अगली बार मैं स्कोर लेके आऊँगा 720 का। ये बच्चे कैसे मानेंगे इस बात को? जब कोचिंग के टेस्ट होंगे, उन कोचिंग के टेस्ट में इन बच्चों के 600 मार्क्स आएँगे, इनको पता लगेगा कि 655 कट ऑफ़ गई है, तो ये क्या करेंगे आगे? आगे इनके सामने एक संकट खड़ा तो आप कर रहे हैं। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूं ये ऑफलाइन कोचिंग वालों से, देखो पैसा सब कुछ नहीं होता है, पैसे के लिए सब कुछ करता है, हर कोई करता है, लेकिन आप न्याय के लिए आवाज उठाएँ। ये मैं हाथ जोड़ के आपसे फिर विनती करता हूं कि आप न्याय के लिए आवाज उठाएँ। ये अगर आज जितनी कट ऑफ़ जा रही है, जितनी रैंक जा रही है, 720 पर इतने बच्चे आ रहे हैं, ये आगे वाले भविष्य में नीट की एग्ज़ाम देने वाले कैंडिडेट्स की लाइफ में ये डराने वाला सीन है। वो जब कट ऑफ़ के बारे में सुनेगा, जब कट ऑफ़ के बारे में सोचेगा, तो वो सहम जाएगा, वो उस, उस स्टूडेंट की क्या गलती है बेचारे की। तो ये वीडियो काफी लंबा हो गया है, अगर मेरी बात से आप सहमत हैं, इस वीडियो को शेयर करना है आपको, इस वीडियो को शेयर करना है। और अगर आपको ऐसा लगता है तो ऐसा कि भाई मैंने इस वीडियो में जो बातें कही हैं वो सही है, तो आपने भी आवाज उठानी है। और अपने जो कैंडिडेट 620 से लेकर के जो सिलेक्शन रेंज में है, कोचिंग्स में admission ले चुके हैं, अपने कोचिंग हेड के पास जाइए, आप ये बोलिए कि सर ये जो हुआ है नॉर्मलाइजेशन का सिस्टम, ये जो result तैयार किया गया है, आप NTA से पूछिए एक बार, आप जिस कोचिंग में admission लिया है आपने उसके हेड से जाकर के एक बार बात तो कीजिए। ऐसे कोचिंग के हेड हैं जिन्होंने पॉलिटिकल में भी कदम रखा है, उनकी पहुँच काफ़ी दूर तक है, वो बच्चों के लिए सोचते भी अच्छे हैं। मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करता हूँ, मैं यहाँ नाम किसी का नहीं ले रहा, नाम लेके किसी की वाई वाई नहीं कर रहा, तो नाम लेके किसी का नुकसान नहीं कर रहा, नाम किसी का नहीं ले रहा, लेकिन वो आवाज तो उठाएँ, वो जाके कम से कम ये तो बोलें कि ये आपने Result किस बेस पर तैयार किया है। तो दोस्तों वीडियो को अगर आपको अच्छा लगे तभी शेयर करना है, बुरा लगे इसमें कोई गलती नजर आ रही है आपको तो मेरे को कमेंट्स करके जरूर बताएँ। दूसरे वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।